Hello students, next आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 14 पर। क्या कह रहा है देखो, in an AP if mth term is n, okay, तो गिवन कंडीशन फिर से, if mth term is n, nth term is m, okay, where m is not equals to m, ये भी गिवन है, ठीक है। फर्स्ट केस फाइंड करना है आपको, ठीक है। देखो ए एम का मतलब क्या होता है, a plus m minus one into d equals to n, this is your first equation. ये सेकंड देखो, a plus n minus one into d equals to m, this is your second equation, a plus n minus one into d, ठीक है। अब इन दोनों को क्या कर सकते हैं, मुझे पी अर्थ निकालना तो उसके मुझे ए और डी इन सब की जरूरत है ना, तो मैं क्या करता हूँ इनको सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ। इक्वेशन 2 फ्रॉम 1 या फिर 1 फ्रॉम 2, कोई भी एक ले लो, कोई इशू नहीं, दोनों तरीके, ठीक है। तो एक सेकेंड, सब्सट्रैक्ट इक्वेशन 1, क्या हो गया भाई तेरे को, तू क्यों अटक रहा है, चल जा भाई। इक्वेशन 1 फ्रॉम 2, तो a plus n minus one d equals to m, and यहाँ पर देखेंगे आप a plus m minus one d equals to n minus minus minus, ऐसे ही होता है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। इधर देखो n minus one d minus m minus one d, इस पर थोड़ा सा आप ध्यान देना ना, और यहाँ एम माइनस एन, इस पूरे को मैं ओपन कर सकता हूँ। तो देखो ये n d minus d minus m d plus d, अब ध्यान देना इस पे, ये माइनस इससे मल्टीप्लाई हुआ तो ये प्लस हुआ, फिर डी वन सा डी, ऐसे डी से डी कैंसिल आउट हो जाएगा। इन दोनों में से फिर से मैं डी कॉमन ले सकता हूँ, है ना, या माइनस डी कॉमन ले सकता हूँ। देखो माइनस डी निकाल दिया तो ये पॉजिटिव एम हो जाएगा और ये नेगेटिव एन हो जाएगा, ये पूरा इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। क्या बचा इधर, minus d equals to one, उधर जाएगा, डी का वैल्यू कितना आ जाएगा माइनस वन। वाह भाई वाह, मजा आ गया, है कि नहीं। थोड़ा फोकस करना इक्वेशन पे। डी का वैल्यू कितना आ गया, माइनस वन आ गया। अब मैं डी की वैल्यू कहीं भी पुट कर सकता हूँ, कहीं भी तो नहीं, मतलब वहीं पुट करूंगा काम वाली जगह। तो d equals to minus one put in equation 1 मान लेते हैं अपन। 1 इक्वेशन कहाँ है, ये रही, a plus m minus one, a plus m minus one equals to n है ये, है ना।
Plus one equals to n, a minus m plus n equals to n, a का वैल्यू हो जाएगा, उसको उधर भेज दो आप, m plus n minus one, ये ए का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। और अब जो फाइंड करना है फर्स्ट केस देख लो आप, पी अर्थ वैल्यू है ना, यानी ए पी, ए पी की वैल्यू कितनी होगी, a plus p minus one into d. तो ए की वैल्यू क्या है हमारे पास, m plus n minus one, और पी की वैल्यू कितनी रखी है हमारे पास, कुछ भी नहीं है हमारे पास, पी की वैल्यू तो पी माइनस वन और डी की वैल्यू माइनस वन। खोल दो उसको, ओपन कर दो, कितना हो जाएगा, m plus n minus one, यहाँ प्लस आएगा ना, ये ए की वैल्यू है ये पूरी की पूरी, प्लस, एक सेकंड रुको यार, है ना, ये बहुत ज़्यादा मैंने काटोबासी कर रखी है, इसको थोड़ा सा सफाई कर देता हूँ तो कमेंट मुझे झेलने पड़ेंगे। आ, ए माइनस है यहाँ पे, है ना, यहाँ कुछ भी नहीं है, ए माइनस एन प्लस एन, यहाँ क्या था, a plus n minus one, यहाँ प्लस आएगा, यहाँ पी माइनस वन आएगा, ये माइनस पी हो जाएगा, ये प्लस वन हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, m plus n minus p, ये लो ए पी का आंसर हो गया। आगे सॉल्व कर नहीं सकते इसको, है ना। नेक्स्ट देख लो, सेकंड वाला भी इसी पार्ट पे करा रहा हूँ मैं। ए एम प्लस एन क्या होगा, ए प्लस एन है अभी आपके लिए ही है ना, एन माइनस वन और डी। ए की वैल्यू कितनी है देखो आप, m plus n minus one plus m plus n minus one और डी की वैल्यू माइनस वन। ओपन करो इसको, m plus n minus one, फिर ये माइनस इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये माइनस का एम, फिर माइनस एन से मल्टीप्लाई होगा माइनस का एन, फिर वन से मल्टीप्लाई होगा plus one. Cancel out, cancel out, cancel out, wire सारे कट गए, जीरो इतना आ गया, जीरो आंसर आ गया। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर तो ये है m plus n minus p, और सेकंड पार्ट का आंसर है कितना है, जीरो। बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर? Question number 14 completed.